अक्षय कुमार आते हैं और ऊपर खूब ढेर सारा पैसा रख देते हैं और दीवार पर ग्लू लगा देते हैं। फिर वहां पर सलमान खान आते हैं और पैसा देखकर चौंक जाते हैं। इधर अक्षय कुमार उन्हें देख रहे होते हैं। सलमान आगे आकर इधर उधर देखते हैं और दीवार पर हाथ रखते हैं। तुरंत उनका हाथ दीवार से चिपक जाता है। सलमान खान खूब रोते हैं। वह हाथ को निकालने के लिए बहुत कोशिश करते हैं, लेकिन कुछ नहीं होता है। इधर अक्षय कुमार बहुत खुश होते हैं। वह आगे आकर चुपके से उन पैसों को उठा लेते हैं और चले जाते हैं। इधर सलमान बहुत रो रहे होते हैं। फिर वहां पर अक्षय कुमार आते हैं और सलमान से पूछते हैं, क्या हुआ? सलमान बताते हैं, डॉक्टर साहब मेरा हाथ दीवार पर चिपक गया है। अक्षय कहते हैं, मैं इसको निकाल दूंगा, लेकिन हजार रुपए लगेंगे। तुरंत सलमान हजार रुपए निकाल कर अक्षय को दे देते हैं। तुरंत अक्षय उनके हाथ पर अपनी दवाई छिड़कते हैं। तुरंत सलमान का हाथ निकल जाता है। वह अक्षय को धन्यवाद देते हैं। अक्षय कुमार बहुत खुश होते हैं। वह तुरंत उन पैसों को दीवार पर रखकर दीवार पर ग्लू लगा देते हैं। दूसरी तरफ उन पैसों को देखकर राजपाल चौंक जाते हैं। वह खुश होकर आगे आते हैं और दीवार पर हाथ रख देते हैं। तुरंत उनका हाथ दीवार से चिपक जाता है। राजपाल छटपटाने लगते हैं। वह हाथ को निकालने के लिए बहुत कोशिश करते हैं। यह सब कुछ अर्जुन देख लेते हैं। वह सोचते हैं, यह क्या हो रहा है। राजपाल अपना हाथ निकालने के चक्कर में दूसरा हाथ भी चिपका लेते हैं। फिर वह खूब रोते हैं। इधर अक्षय बहुत खुश होते हैं। तुरंत वह पैसे को हटा देते हैं। इधर अर्जुन चौंक जाते हैं। दूसरी तरफ अक्षय कुमार राजपाल के पास आते हैं और उनसे पूछते हैं, क्या समस्या है? राजपाल रोते हुए बताते हैं, डॉक्टर साहब मेरा हाथ दीवार से चिपक गया है। अक्षय कहते हैं, मैं निकाल दूंगा, लेकिन पहले अपना मोबाइल दो। अक्षय कुमार राजपाल का मोबाइल निकाल लेते हैं। तुरंत अक्षय कुमार राजपाल के हाथ पर दवाई छिड़कने लगते हैं। उनका दोनों हाथ दीवार से निकल जाता है। वह अक्षय को धन्यवाद देते हैं। उसके बाद अक्षय कुमार तुरंत वही प्रक्रिया अपनाते हैं, पैसा रखकर और ग्लू लगाकर चले जाते हैं। लेकिन यह सब कुछ अल्लू अर्जुन देख लेते हैं। वह आगे आकर पैसे को देखते हैं।
वह दीवार पर हाथ रखने के लिए चलते हैं, तुरंत रुक जाते हैं, क्योंकि उन्हें पता है कि इस पर ग्लू लगा है। इधर अक्षय चौंक जाते हैं और रोने लगते हैं। तुरंत अर्जुन उन पैसों को लेकर भाग जाते हैं। अक्षय कुमार उनका पीछा करते हैं, लेकिन कर कुछ नहीं पाते हैं और छाती पीट पीट कर खूब रोते हैं।